पिछली वीडियो में हमने अव्ययीभाव समास के बारे में अच्छे से जाना। इस वीडियो में हम कर्मधारय समास के बारे में अच्छे से जानेंगे। वह समास जिसका पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य होता है, अर्थात पूर्व पद और उत्तर पद में उपमान और उपमेय का संबंध माना जाता है, कर्मधारय समास कहलाता है। इस समास का उत्तर पद प्रधान होता है और विग्रह करते समय दोनों पदों के बीच में के समान, है जो, रूपी में से किसी एक शब्द का यूज हुआ रहता है। आइए अब एग्जाम्पल से इसे अच्छे से समझते हैं। चरण कमल, कमल के समान चरण। अगर इसे देखा जाए तो इसमें के समान जब हम समास विग्रह किए हैं तो इसमें के समान शब्द जुड़ गया है, अर्थात ये कर्मधारय समास है। यानी ये आसानी हो गई हमें पहचानने में। अगर समास विग्रह करते समय हमें के समान, है जो और रूपी इन तीनों में से कोई एक शब्द मिल जाए तो हम तुरंत समझ जाएंगे कि ये कर्मधारय समास है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है नील गगन, यानी नीला है जो गगन। इसमें है जो शब्द का यूज किया गया है, इसलिए ये कर्मधारय समास है। बात करें उपमेय और उपमान की, तो पिछली वीडियो यानी जब मैंने समास स्टार्ट किया था तो समास में मैंने उपमेय और उपमान का डिटेल बताया था। वहाँ आप जाके आप उसका डिटेल जान सकते हैं। वैसे मैं फिर से बता देता हूँ कि उपमान यानी जिससे तुलना की जाती है, उपमेय यानी जिसकी तुलना की जाती है। यहाँ नील गगन में गगन की तुलना नीले रंग से की गई है, इसलिए यहाँ पे कर्मधारय समास होगा। नीला है जो गगन, यानी गगन हमारा उपमेय होगा और नीला जो है उपमान होगा, और बीच में हमें शब्द भी मिल गया है जो, इसलिए ये कर्मधारय समास है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है चंद्रमुख, यानी चंद्र जैसा मुख। इसमें मुख की तुलना चंद्र से की गई है, इसलिए यहाँ पे भी कर्मधारय समास है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है महात्मा, यानी महान है जो आत्मा। इसमें है जो शब्द मिल गया, इसलिए ये भी कर्मधारय समास है। महादेव, महान है जो देव, यहाँ पे भी है जो बीच में लगा हुआ मिल गया, इसलिए ये भी हमारा कर्मधारय समास है। अतः हम शॉर्ट रूप में कह सकते हैं कि जब भी आपको है जो, के समान और रूपी जैसे शब्द बीच में समास विग्रह करते वक्त मिल जाए तो आप ये समझिए कि ये कर्मधारय समास है। कर्मधारय समास के और एग्जाम्पल जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके आप समास के अन्य एग्जाम्पल्स के बारे में जान सकते हैं।